नमस्कार, मैं हूं साक्षी। Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले अब एक नजर सुर्खियों पर। BPSC के प्रखंड उद्यान पदाधिकारी के पदों पर करे आवेदन। photography प्रतियोगिता में लाखों रुपए का इनाम जीतने का मौका। Jal Jeevan Hariyali अभियान से भूजल स्तर में हुआ सुधार। सक्षमता परीक्षा दे चुके नियोजित शिक्षकों को रीवेरिफिकेशन का आदेश। सर्जरी के बाद बल्लेबाज सूर्यकुमार यादव ने मैदान में की वापसी। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। BPSC के प्रखंड उद्यान पदाधिकारी के पदों पर करे आवेदन। बिहार लोक सेवा आयोग ने प्रखंड उद्यान पदाधिकारी के रिक्त पदों पर भर्ती निकाली है। 318 पदों पर बहाली निकाली गई है। इसके लिए किसी मान्यता प्राप्त कृषि विश्वविद्यालय या संस्थान से उद्यान विज्ञान या फिर कृषि विज्ञान में स्नातक की डिग्री होनी चाहिए और भर्ती होने के बाद 25,100 से लेकर इक्यासी हजार की salary दी जाएगी। आवेदन करने के लिए BPSC के आधिकारिक वेबसाइट www.bpsc.bih.nic.in पर आवेदन कर सकते हैं। आपको बता दें कि आवेदन करने की प्रक्रिया जारी है। वहीं 21 मार्च तक आवेदन किया जा सकता है। अधिक जानकारी के लिए BPSC के आधिकारिक वेबसाइट पर विजिट किया जा सकता है। बिहार में पक्षियों के विलुप्त होने की वजह आई सामने। बिहार में पक्षियों की कई प्रजातियां विलुप्त हो रही है। मालूम हो कि पर्यावरण में पक्षियों की भूमिका महत्वपूर्ण होती है। ये परागण में मदद करते हैं, साथ ही ये खेतों की फसलों में लगने वाले कीड़ों को खाते हैं। इससे संतुलन बना रहता है। राज्य के सारण जिले की बात करें तो यहाँ एशियाई जल पक्षियां तेजी से विलुप्त हो रही है। साल 2024 में यहाँ 16 प्रजाति पाए गए हैं। वहीं साल 2023 में इसकी संख्या अंठानवे थी। विभाग के राज्य स्तरीय कोऑर्डिनेटर ने वन का अवलोकन करने के बाद ये खुलासा किया है कि यहाँ आर्द्र भूमि की अधिकता के कारण प्रवासी पक्षियों का समूह भारी मात्रा में आता है। वहीं यहाँ जल की कमी होने के कारण पक्षियों की संख्या में कमी आई है। अलग-अलग जिलों में वातावरण के अनुकूल ही विभिन्न प्रकार के प्रवासी पक्षी पहुंचते हैं। photography प्रतियोगिता में लाखों रुपए का इनाम जीतने का मौका। बिहार सरकार की सूचना एवं जनसंपर्क विभाग की ओर से जन भागीदारी photography और वीडियोग्राफी प्रतियोगिता का आयोजन किया गया है। इसमें इनाम जीतने पर लाखों रुपए पाने का सुनहरा अवसर है। अधिक जानकारी के लिए website state dot Bihar dot G O V dot in पर विजिट किया जा सकता है। आपको बता दें कि इस प्रतियोगिता में फोटो और वीडियो के जरिए बिहार में बिजली के क्षेत्र में हो रहे सुधार की जानकारी दी जा सकती है और इसके साथ ही हर गांव में पक्की नाली के निर्माण और पुलों के माध्यम से कनेक्टिविटी में सहूलियत की जानकारी भी दिया जा सकता है। वीडियोग्राफी प्रतियोगिता में भाग लेने के लिए 30 से लेकर 120 सेकेंड तक का वीडियो बनाकर शेयर करना है।
Jal Jeevan Hariyali अभियान से भूजल स्तर में हुआ सुधार। बिहार में Jal Jeevan Hariyali अभियान से भूजल स्तर में सुधार हुआ है। ग्रामीण विकास मंत्री श्रवण कुमार ने इस बात की जानकारी दी है। उन्होंने बताया है कि हरियाली में 9 से बढ़कर 15 प्रतिशत की बढ़ोतरी दर्ज की गई है। इसे 17 प्रतिशत तक पहुंचाने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। मंत्री ने जानकारी दी है कि Jal Jeevan Hariyali अभियान जैसी स्कीम देश और दुनिया में पहली बार बिहार में शुरू की गई थी और इसकी शुरुआत राज्य के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की ओर से की गई थी। वहीं नीतीश कुमार जब सीएम बने थे तो राज्य में हरियाली परत नौ फीसदी थी, लेकिन अब इसमें इजाफा हुआ है। इसके बाद यहाँ जलवायु परिवर्तन को रोका गया है। ऐसा नहीं करने पर भारी नुकसान का सामना करना पड़ता। बिहार विधानसभा में सुरक्षा प्रहरी के उनहत्तर पदों पर बहाली की प्रक्रिया चल रही थी, इसे रद्द कर दिया गया है। इसके बाद अब नए सिरे से सभी की परीक्षा ली जाएगी। जल्दी एग्जाम की तारीखों की घोषणा की जाएगी। विधानसभा सचिवालय की ओर से सूचना जारी कर इस बात की जानकारी दी गई है। इसमें कहा गया है कि मिली रिपोर्ट पर विचार के बाद इस फैसले को लिया गया है। परीक्षा को कैंसिल कर दिया गया है। वहीं बिहार विधानसभा की वेबसाइट पर ये डिटेल मौजूद रहेगी। मालूम हो कि सुरक्षा प्रहरी के पदों के लिए उनहत्तर पदों पर सीधी भर्ती के लिए बीते 10 सितंबर को परीक्षा ली गई थी और उसके बाद शारीरिक जांच और दक्षता परीक्षा का भी आयोजन हुआ था, लेकिन परीक्षा में पारदर्शिता नहीं बरतने की शिकायत दर्ज की गई थी। इसके बाद परीक्षा को रद्द कर दिया गया है। Bihar board inter answer key पर आपत्ति दर्ज कराने की प्रक्रिया खत्म। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने इंटर के आंसर की पर आपत्ति दर्ज कराने की प्रक्रिया को समाप्त कर दिया है। मालूम हो कि 12 फरवरी को इंटर की परीक्षा ली गई थी और उसके बाद बहुविकल्पीय सवालों के लिए आंसर की को जारी किया गया था और इसके साथ ही छात्रों और छात्राओं को आपत्ति दर्ज कराने के लिए आमंत्रित किया गया था। ये प्रक्रिया अब समाप्त हो चुकी है। इसके बाद अब जल्द ही बीएसईबी की ओर से रिजल्ट की घोषणा की जाएगी। लाखों परीक्षार्थी फिलहाल परीक्षा परिणाम का इंतजार कर रहे हैं। बिहार बोर्ड द्वारा इसी महीने परीक्षा के परिणामों के जारी होने की संभावना जताई गई है। सक्षमता परीक्षा दे चुके नियोजित शिक्षकों को रीवेरिफिकेशन का आदेश। बिहार में नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा देने के लिए सक्षमता परीक्षा का आयोजन किया गया। वहीं अब इस परीक्षा में शामिल होने वाले शिक्षकों के लिए रीवेरिफिकेशन का आदेश है। शिक्षा विभाग ने आदेश जारी किया है कि नियोजित शिक्षकों को प्रवेश पत्र के साथ जिला शिक्षा पदाधिकारी के कार्यालय में जाके बायोमेट्रिक और थंब इम्प्रेशन देना होगा। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने इस संबंध में डीईओ को पत्र भेजा है। वहीं थंब इम्प्रेशन देने के बाद ही शिक्षक परीक्षा में उत्तीर्ण हो सकेंगे। इसके अलावा स्कूलों के आवंटन से पहले उनकी काउंसलिंग की जाएगी। मुजफ्फरपुर की Shahi Litchi की दूसरे राज्यों में होगी खेती।
बिहार के मुजफ्फरपुर की Shahi Litchi की अब दूसरे राज्यों में भी खेती होगी। खेती के लिए देश के दक्षिणी और पश्चिमी भाग में रहने वाले किसानों में भी रुचि देखने को मिल रही है। तमिलनाडु और महाराष्ट्र में भी अब Shahi Litchi की खेती होगी। उसके लिए राष्ट्रीय लीची अनुसंधान केंद्र की ओर से पहल की गई है। इसके परिसर में लीची बैंक की स्थापना कर सैंतीस हजार पौधे लगाए गए हैं। इन पौधों को अलग अलग राज्यों के किसानों को भेजा जाएगा और फिलहाल कर्नाटक, अरुणाचल प्रदेश और महाराष्ट्र को पौधा भेजा भी जाएगा। अन्य राज्यों को भी पौधा भेजने की योजना तैयार की गई है। जेल में बंद निलंबित आईपीएस अधिकारी के खिलाफ आरोप पत्र दाखिल। आर्थिक अपराध इकाई यानी कि ईओयू की विशेष अदालत ने निलंबित आईपीएस अधिकारी आदित्य कुमार के खिलाफ आरोप पत्र दाखिल किया है। वहीं इस मामले में चार आरोपियों के खिलाफ पहले ही आरोप पत्र दाखिल किया गया था। जानकारी के अनुसार आदित्य कुमार इस मामले में नामजद आरोपित है। आपको बता दें कि ये मामला हाईकोर्ट के तत्कालीन मुख्य न्यायाधीश संजय करोल के नाम और फोटो के प्रयोग कर व्हाट्सएप अकाउंट बनाकर तत्कालीन डीजीपी संजीव कुमार सिंघल को व्हाट्सएप कॉल करने से संबंधित है। डीजीपी को फर्जी कॉल करके विशेष पक्ष के लिए फैसला लेने के लिए दबाव बनाया गया था। वहीं इस मामले में सुप्रीम कोर्ट से अग्रिम जमानत को खारिज कर दिया गया था और इसके बाद निलंबित आईपीएस अधिकारी न्यायिक हिरासत में है। बिहार लघु उद्यमी योजना की पहली किस्त जारी। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कई योजनाओं का शिलान्यास और लोकार्पण किया है। इसी कड़ी में बिहार लघु उद्यमी योजना के लाभुकों को पहली किस्त का वितरण कर दिया गया है। मालूम हो कि पहली किस्त के लिए चालीस हजार एक सौ दो लाभुकों का चयन हुआ था और इन्हें सरकार की ओर से दो लाख रुपए की आर्थिक मदद की गई है। इसके अलावा बिहार अभियंत्रण विश्वविद्यालय, वाल्मीकि सभागार और अतिथि गृह का भी उद्घाटन किया गया है। सीएम नीतीश कुमार ने उद्योग विभाग की चार सौ सैंतालीस करोड़ की लागत की तैंतीस योजनाओं का लोकार्पण किया। इस दौरान सीएम नीतीश कुमार के साथ उप मुख्यमंत्री सम्राट चौधरी, विजय सिन्हा और बिहार सरकार के मंत्री विजय चौधरी मौजूद रहे। पुलिस ने भारी मात्रा में शराब के साथ तस्कर को किया गिरफ्तार। बांका जिले की बौसी पुलिस ने सघन जांच अभियान के दौरान चार हजार चौवालीस बोतल विदेशी शराब की बोतल को बरामद किया है और इसके साथ ही मौके से एक तस्कर को गिरफ्तार किया गया है। आपको बता दें कि एक वाहन को भी पुलिस ने बरामद किया है। थानाध्यक्ष सुधीर कुमार ने इस मामले में जानकारी दी है। उन्होंने बताया है कि पुलिस ने झारखंड की ओर से आ रही तेज वाहन को रोका और इसमें एक हजार लीटर से अधिक की शराब को बरामद किया गया। वहीं मुजफ्फरपुर जिले के सकरा गांव निवासी ओम प्रकाश गिरी को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। इस व्यक्ति से पूछताछ जारी है। मद्य निषेध अधिनियम के तहत प्राथमिकी दर्ज कर पुलिस आगे की कार्रवाई कर रही है। Gopal mandal ने भागलपुर सीट से चुनाव लड़ने का किया दावा, वर्तमान सांसद ने दिया जवाब। जदयू से विधायक Gopal mandal ने भागलपुर सीट से लोकसभा चुनाव लड़ने का दावा किया था। साथ ही उन्होंने कहा था कि अजय मंडल मेरे छोटे भाई है और उनकी तबीयत ठीक नहीं है, मैं उन्हें ये समझाऊंगा कि लोकसभा का चुनाव वो नहीं लड़े। वहीं Gopal mandal के इस बयान पर वर्तमान सांसद अजय मंडल ने जवाब दिया है। उन्होंने कहा है कि किसी के दावे से मुझे कोई मतलब नहीं है, मेरे मुखिया बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार है। मुख्यमंत्री जिस सीट से मुझे उतारेंगे मैं उसी सीट से लोकसभा का चुनाव लड़ूंगा।
अजय मंडल ने कहा है कि वो जदयू के सिपाही और उनके कमांडर उन्हें जहां से खड़ा करेंगे वो वहीं से लड़ेंगे। लोकसभा चुनाव को लेकर भाजपा चुनाव समिति की हुई बैठक। बिहार में आगामी लोकसभा चुनाव को लेकर भाजपा की तैयारी तेज हो चुकी है। इसी कड़ी में भाजपा के चुनाव समिति की बैठक हुई। वहीं बीते दिनों सत्रह सिटिंग सीटों के लिए एक पर्यवेक्षक नियुक्त किए गए थे। इसके बाद बिहार के प्रभारी ने सभी पर्यवेक्षकों से बातचीत की। पर्यवेक्षकों के द्वारा एक एक लोकसभा क्षेत्र से चार से छह नामों की सूची दी गई है। उसके बाद भाजपा चुनाव समिति की ओर से इन नामों पर विचार किया जाएगा। बताया जाता है कि जल्द ही इन लोकसभा क्षेत्रों पर तीन नामों का चयन किया जाएगा और उसके बाद इस सूची को केंद्रीय नेतृत्व को भेजा जाएगा। मालूम हो कि बिहार में एनडीए में सीट शेयरिंग पर मंथन जारी है। देश की पहली अंडर वाटर मेट्रो ट्रेन की हुई शुरुआत। पश्चिम बंगाल के कोलकाता से देश की पहली अंडर वाटर मेट्रो ट्रेन की शुरुआत हुई है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसकी शुरुआत की और साथ ही उन्होंने बच्चों के साथ अंडर वाटर मेट्रो ट्रेन का सफर किया। मालूम हो कि नदी के अंदर ट्रेन चलने का ये पहला प्रोजेक्ट है। इस मेट्रो ट्रेन के जरिए हुगली नदी को मात्र 45 सेकंड में पार करना संभव है। ट्रांसपोर्ट का ये मोड नया है। इसके साथ ही इसके साथ ही ट्रैफिक कंजेशन को कम किया जा सकेगा और एयर पॉल्यूशन को कम करना भी संभव हो पाएगा। वहीं उद्घाटन के साथ ही यात्री इस मेट्रो स्टेशन के जरिए सफर तय कर सकेंगे। सर्जरी के बाद बल्लेबाज सूर्य कुमार यादव ने मैदान में की वापसी। भारतीय टीम के मिडिल ऑर्डर बल्लेबाज सूर्य कुमार यादव ने बैटिंग करते हुए नजर आए। आपको बता दें कि इन्होंने आईपीएल में वापसी के संकेत दिए हैं। टखने की सर्जरी के कारण वो काफी दिनों से मैदान से दूर थे, लेकिन वो रिकवर करते नजर आ रहे हैं। सर्जरी के बाद उन्होंने पहली बार बैटिंग की। मालूम हो कि हाल ही में खिलाड़ी ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर एक स्टोरी शेयर की है। उसमें वो बल्ला हाथ में पकड़े नजर आ रहे हैं और उसके बाद उनके फैंस में काफी खुशी देखने को मिल रही है। वहीं आखिरी बार इन्होंने दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ तीसरे टेस्ट मैच को खेला था। इसमें फील्डिंग के दौरान उनका टखना मुड़ गया था। मैदान पर उन्हें दर्द से कराहता हुआ देखकर फिजियो की टीम पहुंची थी। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप में से बहुत से लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है सादुल्ला पालवी, संघर्ष कुमार, रवि कुमार राम, राजकिशोर महतो, नौशाद राजा, गौरी कुमारी, वीरो सिंह, मोहम्मद शकीर हुसैन, रविंद्र शर्मा, गोनर शर्मा, लक्ष्मी मेहता, वेद प्रकाश सिंह, जितेंद्र कुमार, संजय पांडे, इंद्रदेव कुमार, दिलीप महतो। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का हमारा सवाल है, आपके क्षेत्र में सड़क की क्या स्थिति है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना नहीं भूले। धन्यवाद।